INQUILABTV प्राइम टाइम समाचार में आपका स्वागत है।
प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में करोड़ों रुपए की अवैध निकासी, उच्च स्तरीय जांच की मांग पर जिलाधिकारी को दिया आवेदन। 60 से 70 वर्षीय पोता पोती वाली महिला के खाते में भेजी गई राशि, कार्रवाई को लेकर सड़क से सदन तक होगा संघर्ष, भाकपा माले प्रखंड का कहना। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं और माताओं को 5 हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान कर सीधे उनके खाते में भेजी जाती है, जिसमें आधारकार्ड, बैंक खाता एवं 2500 रुपये की घूस लेकर अनाधिकृत व्यक्ति 5 हजार रुपये प्रखंड के 30 हजार से अधिक महिलाओं के खाते में रुपए ट्रांसफर कर करोड़ों रुपए की सरकारी राशि का चूना लगा चुके हैं। आश्चर्य की बात है कि विभाग को इस बात की भनक भी नहीं लगी और करीब एक साल से इस बात का गोरख धंधा हजारों दलाल बिचौलियों की मिली भगत से जोर शोर से चलाया जा रहा है। महिलाओं के प्रथम प्रसव के दौरान सहायतार्थ मिलने वाले 5 हजार रुपये को ताक पर रखकर 60 से 70 वर्ष की महिलाओं, यहां तक कि विधवा के खाते पर भी रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। वहीं 2500 रुपये नजराना नहीं देने पर वास्तविक महिलाएं भी लाभ से वंचित रह गई हैं। इस योजना में लूट की इतनी तीव्रता है कि हर वार्ड में 4-5 दलाल तैयार किए गए और देखते ही देखते एक अनुमान के अनुसार प्रखंड में करीब 15 करोड़ रुपयों की लूट की गई है। लॉटरी लगने की भांति कुछ बिचौलिए लखपति और कुछ करोड़पति हो गए हैं, जबकि सैकड़ों महिलाएं जो सूद पर या समूह से ब्याज पर 2500 रुपये बिचौलियों को 5000 रुपये मिलने की आस में दे दी, वो पोल खुलने के बाद उनके हाथ खाली रह गए। ताजपुर सीडीपीओ कार्यालय के अनुसार इस वित्तीय वर्ष में ताजपुर बाल विकास परियोजना कार्यालय में प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का सेविका द्वारा मात्र 171 फॉर्म जमा हुए हैं और वर्ष 2017 से अब तक लगभग 6500 फॉर्म जमा हुए हैं। लेकिन मिली जानकारी के अनुसार दलालों द्वारा केवल ताजपुर प्रखंड क्षेत्रों में 30,000 से अधिक महिलाओं के खाते में रुपए भेजकर आधी राशि की उगाही की गई है। आश्चर्य की बात है कि लाभुकों को ना तो ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्म भरा गया और ना ही किसी फॉर्म या कागजात पर हस्ताक्षर लिए गए, जबकि रुपए खाते पर ट्रांसफर किए गए हैं। भाकपा माले के माहव्यापी जांच टीम के अनुसार इस योजना का जिले भर की जांच की जाए तो अरबों रुपयों का घोटाला सामने आ सकता है और दर्जनों सफेद पोश बिचौलिए सत्ताधारी इसमें बेपर्दा हो सकते हैं।
इस लूट की भयावहता को देखते हुए भाकपा माले प्रखंड सचिव सह जिला स्थायी समिति सदस्य सुरेंद्र प्रसाद सिंह, प्रभात रंजन गुप्ता, नौशाद तौहीदी, जितेंद्र सहनी, मोहम्मद जावेद चांद बाबू ने इस संबंध में सीडीपीओ विभा कुमारी से वार्ता के बाद जिलाधिकारी शशांक शुभंकर को आवेदन देकर उच्च स्तरीय जांच कर तमाम आरोपियों पर एफआईआर दर्ज करने, सरकारी राशि रिकवरी करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि अगर जिलाधिकारी चाहे तो माले टीम उन्हें कुछ महत्वपूर्ण क्लू भी देंगी ताकि महिलाओं के लिए जारी राशि लूटने वालों पर कार्रवाई की जा सके। माले नेता ने इसे लेकर 23 अगस्त को लॉकडाउन का पालन करते हुए पार्टी कार्यालय एवं अपने अपने घरों में धरना देने की भी घोषणा की है।
अभी हम लोग ताजपुर सीडीपीओ कार्यालय पर वार्ता के लिए आए थे। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में दलाल बिचौलियों के द्वारा ताजपुर में करोड़ों रुपए की लूट हुई है। मात्र बगैर फर्म का आधार एवं खाता लेकर के किसी भी सत्तर साल साठ साल के वृद्धा से लेके पोता पोती वाले से लेके और उम्र दराज लोगों के विडो तक के खाते में पाँच हजार रुपया भेज दिया गया, ढाई हजार रुपया घूस लिया गया। यह ताजपुर में करोड़ों का घोटाला है। पूरा जिला में जोड़ा जाए तो ये अरबों का घोटाला है। इस घोटाला के खिलाफ उच्च स्तरीय जांच की मांग को लेकर के हम लोग एक प्रतिनिधि मंडल सीडीपीओ ताजपुर से मिले हैं। हम जिलाधिकारी को आवेदन दे रहे हैं। आवेदन में हम मांग करते हैं कि आप इसको जांच पड़ताल कीजिए और वार्ड स्तर पर इसका जो दलाल है, बिचौलिया है, उन लोगों पर कार्रवाई कीजिए, दिए गए रुपया को रिकवरी कीजिए, अन्यथा हम लोग आंदोलन के माध्यम से इस मुद्दा को आगे बढ़ाएंगे। भाकपा माले तेईस अगस्त को रविवार के दिन जिला स्तरीय धरना देकर के इस घोटाला का भंडाफोड़ करने की कोशिश करेगी। सुरेंद्र प्रसाद सिंह, प्रखंड सचिव, भाकपा माले, ताजपुर।
INQUILABTV समाचार आपको अच्छे लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए।